ओके, सो देखिए बच्चों, class tenth term two science board exam के अंदर electric motor पे क्वेश्चन पक्का आना है ही, लिख के ले लो बिकॉज electric motor बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और magnetic effects of electric current में से electric motor पे क्वेश्चन ना आए ऐसा हो ही नहीं सकता। एंड हमें ऐसा प्रेडिक्ट किया जा रहा है, हमें ऐसा लग भी रहा है कि electric motor पे आपको सेक्शन सी में एक केस स्टडी ज़रूर आएगी और आ सकती है। अगर केस स्टडी नहीं आएगी तो सेक्शन बी में as a three marker question आपसे पूछ सकते हैं वो क्वेश्चंस, ठीक है। तो जल्दी से इसको फटाफट से देखते हैं कि कैसे है इसका सब कुछ, और एक ही बारी में सब कवर मैं आपको करवा दूंगा इंक्लूडिंग द वर्किंग ऑल्सो। मैं आपको इसमें वर्किंग भी प्रॉपरली एक्सप्लेन करने वाला हूं और साथ ही हम एक क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं जिसके अंदर all that possible types of questions जो कि इस electric motor से पूछे जा सकते हैं वो सब मैंने आपको कवर करा देना है इसी वीडियो के अंदर। तो चलिए शुरू करते हैं without wasting any time. But if you are new to this channel, do not forget to like, share and subscribe to this channel for more such videos. And अगर आप बिल्कुल नए हैं, दैट इज़ 2022-23 बैच स्टूडेंट है, तो उनका लेक्चर्स शुरू हो गए हैं। We have started with light chapter. तो चलिए अभी ये इन term टू वाले बच्चों के लिए है ये वीडियो। तो electric motor का शुरू करते हैं। देखो ये क्या है, सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये एक डिवाइस है, एक इलेक्ट्रिकल रोटेटिंग डिवाइस है ये, which converts electrical energy into mechanical energy. ये हम कैसे कह सकते हैं, electric motor के अंदर इलेक्ट्रिक करंट सप्लाई किया जाता है बैटरी के थ्रू, यानी इलेक्ट्रिकल एनर्जी इसको प्रोवाइड की गई। एंड जब ये रोटेट करती है, रोटेशन का मतलब है कुछ मैकेनिकल वर्क हो रहा है, इसका मतलब ये जो करंट है it is getting converted into mechanical energy, that means electrical energy is converting into mechanical energy. So this is the energy energy conversion which is taking place, ठीक है। फिर एप्लीकेशंस कभी कभार हो सकता है आपसे पूछ लें, थोड़े बहुत याद कर लो electric motor कहाँ कहाँ यूज़ किए जाते हैं, जैसे कि हो गए इलेक्ट्रिक फैंस हो गए, मिक्सर्स हो गए एटसेट्रा। तो इन सब में electric motor यूज़ किया जाता है। आप और भी एग्जांपल्स पढ़ सकते हो, एनसीईआरटी में लिखें, दो वैसे याद करने चाहिए आपको कि बी वन मार्कर में अगर पूछ लें। अब हम बात करते हैं कंस्ट्रक्शन कि इसका डायग्राम कैसे हमने बनाना है। कंस्ट्रक्शन में सबसे पहले हम आर्मेचर कॉइल का यूज़ करते हैं। What is it? It is a rectangular coil which is made up of insulated copper wires, ठीक है। तो ये एक रेक्टेंगुलर वायर होती है, जैसे कि आप यहाँ डायग्राम में भी देख लो, ये हैंड ड्रॉन डायग्राम है। एंड ये जो आपके एनसीईआरटी का है, ये जो आप देख रहे हो ना A B C D, this is the armature coil, rectangular coil. Field magnets है, यहाँ पे हॉर्सशू मैग्नेट लिया गया है, नॉर्थ पोल है, उसकी साउथ पोल है, ठीक है। एंड स्प्लिट रिंग्स यूज़ की जाती हैं। What is split rings now? Split rings are these rings on the axle. ये जो है ना सिल्वर सिल्वर कलर का, ये एक्सल है, और एक्सल के साथ ये जो लगी हुई है half rings, these are called split rings. Split ring मतलब आधी टूटी हुई, half part is this, half part is this. यहाँ पे आप देख लो हैंड ड्रॉन डायग्राम में काफ़ी क्लियरली मेंशन है, ये है स्प्लिट रिंग्स, ये एक स्प्लिट रिंग है, ये दूसरी स्प्लिट रिंग है, ठीक है।
And the next thing we require is axle, मैंने आपको बता दिया क्या है। Then is carbon brushes. Carbon brushes ये हो गई, ये जो आप देख रहे हो छोटे से, these are conducting brushes which help in maintaining a sliding contact with the split rings. यहाँ पे आप देख लो ब्रशेस, यहाँ पे ये रहे, ये एक और ये दो, ठीक है। तो अब हम वर्किंग देखेंगे, लेकिन उससे पहले principle देखते हैं। Principle of an electric motor is that when a current carrying conductor is placed in an electric in an external magnetic field, it experiences a force acting on it. मतलब कि मैं ये कह रहा हूँ कि एक ऐसा कंडक्टर जिसके अंदर से करंट फ्लो हो रहा है, यदि उसको हम एक एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रख देते हैं तो उस करंट कैरिंग कंडक्टर के ऊपर एक फोर्स लगता है अपने आप जादुई तरीके से, एंड that is physics, ठीक है। तो ये डायग्राम है, तो आपको कोई भी तरह का डायग्राम वो वहाँ पे दे सकते हैं। यहाँ पे करंट फ्लो कर रहा है पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल की तरफ। Current always flows from positive to the negative terminal. And, uh, यहाँ पे एरोज भी बनाए गए हैं to show the direction of the flow of electric current. सब कुछ लेबल किया गया है, स्प्लिट रिंग्स लेबल की गई हैं, कार्बन ब्रशेस लेबल किए गए हैं, फील्ड मैग्नेट्स की दोनों पोल्स दिखाई गई हैं, एक्सल दिखाया गया है, बैटरी दिखाई गई है, की दिखाई गई है, आर्मेचर कॉयल दिखाई गई है। एंड प्रॉपरली डायग्राम आपको ऐसे ड्रॉ करना है, तो इसमें आप और थोड़ा लेबलिंग भी कर सकते हो। This is the hand drawn अगर ड्रॉ करने के लिए पूछा जाए। अब हम अब हम फटाफट से देखते हैं वर्किंग क्या है। The rectangular coil is placed between the magnetic poles, जो कि आप डायग्राम में भी देख सकते हो, right. The rings R1 and R2 turn coaxially with the coil. What is R1? इसको मैंने, इस वाली स्प्लिट रिंग को मैंने नाम दिया है R1, इस वाली को दिया है R2। तो ये R1 R2 rings इस आर्मेचर को, आर्मेचर कॉइल के साथ कोएक्सियली टर्न करते हैं, and it is very possible. It's very easy also to turn, and these rings maintain a sliding contact with the conducting br-, carbon brushes B1 and B2. Let us say जो दो कार्बन ब्रशेस आप देख रहे हो ना रेक्टेंगुलर पीसेस, तो इसको B1 कह दो आप, इसको B2 कह दो। तो ये जो कार्बन ब्रशेस हैं ये स्प्लिट रिंग्स के साथ एक स्लाइडिंग कंटैक्ट मेंटेन करके रखते हैं दोनों ही ब्रशेस, ठीक है। और ये कंडक्टिंग होते हैं कार्बन ब्रशेस, that is इसमें से करंट फ्लो किया जा सकता है। And the next important thing is when current is passed through the coil, जब करंट फ्लो करता है आर्मेचर कॉइल के अंदर से, suppose let us say that the current in the arm A B is flowing upwards, जो कि हम डायग्राम में भी देख सकते हैं, ए बी में से करंट अपवर्ड फ्लो हो रहा है। एंड अब इस सिनेरियो में अगर हम फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड यूज करेंगे, लेफ्ट हैंड रूल यूज करेंगे, तो हमें पता लगेगा that due to this an inward force will act on it. Similarly क्योंकि आर्म सी डी के अंदर करंट डाउनवर्ड फ्लो कर रहा है, इसीलिए by using Fleming's left hand rule we can find out that the current acting on the arm C D will be outward, यानी ए बी में अंदर की तरफ धक्का लग रहा है due to the force, C D की तरफ आउटवर्ड धक्का लग रहा है due to the force, as a result of which the armature coil A B C D begins to rotate. देखो ए बी अंदर जाएगी, सी डी बाहर आएगी, तो थोड़ा सा इमेजिन करो रोटेट नहीं हो रहा।
और कैसी डायरेक्शन में रोटेट हो रही है कॉइल? एंटी क्लॉकवाइज। तो कभी पूछ लें तो आप कम से कम लिख तो सकते हो ना कि एंटी क्लॉकवाइज रोटेट हो रहा है, है ना। ओके, अच्छा जी, उसके बाद नेक्स्ट है point that the direction of force can be found out by using Fleming's left hand rule, जो कि मैंने आपको बताया। आफ्टर हाफ रोटेशन, देखो हाफ रोटेशन के बाद मतलब क्या हुआ, अभी ए बी सी डी ऐसी है, हाफ रोटेशन के बाद क्या होगा, ये सी डी वाली आर्म इधर आ जाएगी यानी लेफ्ट साइड पे, ये ए बी वाली आर्म आ जाएगी राइट साइड पे, तब हो जाएगा हाफ रोटेशन। हाफ रोटेशन के बाद क्या सिनेरियो होता है, ध्यान से देखो। Current in the arm C D will be upwards and in the arm A B it will be downwards. बात समझ में आया? पहले क्या था स्टार्टिंग में, ए बी में ऊपर जा रहा था करंट, सी डी में नीचे जा रहा था। आधी रोटेशन के बाद अब सी डी में नीचे नहीं जाएगा, अब सी डी में ऊपर जाएगा, बिकॉज सी डी वाली आर्म इधर आ गई है। और पहले जो कि ए बी में ऊपर जा रहा था, हाफ रोटेशन के बाद ए बी में अब नीचे जाएगा because A B right side पे आ गया है। अभी राइट साइड लेफ्ट साइड का क्या चक्कर है, देखो ए बी साइड जो थी पहले वो कार्बन ब्रश बी वन से कनेक्टेड थी, बी वन पे जो पोलैरिटी यानी कार्बन ब्रश बी वन पे जो पोलैरिटी दे है दैट इज पॉजिटिव, इसमें से करंट ऐसे निकल रहा है तो डेफिनेटली ए बी में से ऊपर की तरफ फ्लो करेगा। हाफ रोटेशन के बाद अब सी डी वाली आर्म आ जाती है in sliding contact with the carbon brush B one, वही सेम ब्रश बी वन जिसपे अभी भी प्लस चार्ज है। इसका मतलब डेफिनेटली कार्बन ब्रश से तो करंट इसी डायरेक्शन में फ्लो करेगा, और इसीलिए हम कहते हैं कि सी डी ब्रश जब लेफ्ट साइड पे आ जाएगा तो उसकी जो करंट की डायरेक्शन है वो बदल जाएगी, अब वो ऊपर की तरफ फ्लो करने लग जाएगा। और जब A B arm right side पे आ जाएगी तब जो इलेक्ट्रिक करंट है वो डाउनवर्ड फ्लो करने लग जाएगा। हालांकि पहले ऐसा नहीं था, ये हाफ रोटेशन के बाद का सिनेरियो है। बात समझ में आई? तो फिर क्या होएगा जब ऐसा चीज़ होएगी, due to this now force on CD will be inwards and AB will be outward. In this way the coil keeps on turning in the same direction and we get DC current, that is direct current as the output. हमें direct current output के रूप में मिलता है। पहले क्या था, AB अंदर जा रहा था, CD बाहर आ रहा था। आधी रोटेशन के बाद अब CD अंदर जाएगा, AB बाहर आएगा and we can continuously get this rotation, that is anti-clockwise rotation. ये मिलता रहेगा हमें और DC current, अ, हमें, अ, डीसी करंट तो क्या, डीसी करंट तो इसके अंदर यूज हो रहा है, हमें will not get DC current as the output, we will get the coil rotation in a particular direction as the output. ठीक है, और आप electric motor देखते ही हो, एक ही डायरेक्शन में कॉइल रोटेट करती रहती है ना, उसके अंदर की वर्किंग अब आपने समझ लिया ऐसी होती है। ओके, अब एक बहुत फेवरेट क्वेश्चन है बोर्ड्स का, what is the function of split rings? तो split rings act as a commutator. What is a commutator? Commutator is a device which helps to reverse the direction of flow of electric current in the circuit. बात समझ में आई? You have to learn it. And हमने देखा ना आधी रोटेशन के बाद करंट रिवर्स हो जाता है ना यार, पहले ए बी में ऊपर जा रहा था करंट, सी डी में नीचे जा रहा था, आधी रोटेशन के बाद ए बी में नीचे जाने लग गया, सी डी में ऊपर जाने लग गया। ये किसकी वजह से हुआ? स्प्लिट रिंग्स की वजह से हुआ, because they help in reversing the direction of current. हाँ, कार्बन ब्रशेस पे तो जो पोलैरिटी है वो है ही है, लेकिन असली में जो काम कर रही है वो स्प्लिट रिंग्स काम कर रही हैं, तभी तो वो प्लस के साथ, अ, ज्वाइन होते ही अपवर्ड फ्लो कराने लग जाती है ना, because split rings are act as a commutator. Okay, now we come on to section C. एक आपके लिए क्वेश्चन है which you have to solve. A simple motor is made in a school laboratory. A coil of wire is mounted on an axle between the poles of a horse shoe magnet as illustrated. तो आपको एक यहाँ पे डायग्राम दिया गया है और इसी के बेसिस पे आपको आगे आने वाले क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। So these are the questions which you can always see and solve on at your end. अगर कोई भी आपको डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हो। ये क्वेश्चन के आंसर्स, सोल्यूशंस आपको यहाँ पे मैंने प्रोवाइड भी कर दिए हैं, तो आप खुद एक बार इन्हें प्रैक्टिस करें, वीडियो को पॉज करें एंड स्टार्ट सॉल्विंग योरसेल्फ, ठीक है। तो यहाँ पे आप सारे टाइप के क्वेश्चंस देख सकते हो। I, uh, please pause the video and take screenshots ताकि आप खुद के एंड पर इन्हें प्रैक्टिस कर सकें। Very important these are, okay. ये सारे ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। आई होप सो अब आपने ले लिए होंगे सारे स्क्रीनशॉट्स, ठीक है। ये सारे क्वेश्चंस आप ही के लिए। अच्छा, इसमें एक क्वेश्चन ऐड कर लेना कि बी, अ, एक फुल रोटेशन में कितनी बारी करंट की डायरेक्शन चेंज होएगी, ज़रा मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ। जो जो बच्चा एंड तक वीडियो में पहुंचा है, I will get to know. एक फुल रोटेशन में कितनी बारी करंट की डायरेक्शन चेंज हुई, अगर आपने वर्किंग ध्यान से समझी है तो आपको आना चाहिए आंसर। कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताना। Thank you so much for watching dear students, all the very best for your term 2 exam. कुछ और चाहिए तो प्लीज़ लिख देना कमेंट सेक्शन में, एंड ऑल द बेस्ट।